एक जमानी में बच्चों द्वारा अपने हाथ से बनाएगे मिट्टी के घराउंदी तथा उसमें रंग रोगन तथा रंगीन काघजों का आवरंदी पावली की शोभा बढ़ा देते थे बच्चे उसमें मिठाई पटाखी आदी सामान भी रखते थे लेकिन बदलती जमानी में जहां घराउंदी बनाने लायक मिट्टी दुरलव होने लगी है वहीं इसका अस्थान अब बाजार में बने रेडिमेंट घराउंदू ने ले लिया है मुझदफरपूर जिले के सिकंदरपूर रानी शती मंदिर के पास रहने वाले इंटर के चात्र अंकित कुमार पिछले आठ साल से थर्मो कॉल से तयार किया गया घराउंदा बना बाजार में उतार रहे हैं दिपावली के पुर्व संध्या पर लोगों द्वारा उसकी जमकर खडिदारी भी की जाती है इसमें थर्मो कॉल के घराउंदी की डिमांड सबसे अधिक थी घराउंदो की कीमत भी ऐसी ही रखी गई थी कि उसे हर वर्ग के लोग खडिद सकते हैं अंकित ने बताया कि घराउंदो की कीमत दो सो रुपए से लेकर आट सो रुपए तक रखी गई है अंकित ने कहा कि दिपावली पर रेडिमेड घराउंदा निर्मान में पिछले कुछ वर्षों में तेजी आयी है इस वार अंकित ने करीब डेड़ महीने पहले से घराउं जैसे कि पहले हम बहन के लिए दो तीन किस बनाए थे तो वह हम दुकान पर घर वाले के कहने पर रखें तो वह बिग्यान उसके उसी साल से हम घर बनाना स्टार्ट किये और इससे हमें पॉकेट मनी भी आ जाती है और घर का भी छट दिवाली में काम हो जाता है अच्छी तरी पहले में और अभी में बहुत का अंतर हुआ पहले थोड़ा लाइनिंग का थोड़ा डिफरेंस था और अभी एकदम सार्फ बन रहा है और यह चार से पांच स्टेप में बनता है कितना समय लग जाता है एक घरांदे में लंसम तीन से चार घंटा लगता है पूरा ओल फिन मार्केट में हमारा घरांदा देखा जाए तो हर साल जैसा बनाते हैं पूरा बिकता है और हमारा डिमांड भी लेकिन ओर लेने पौर एग्जिवेशन में होते हैं जो बच्चे सब इसकोल में दिखाते हैं वो सब के लिए बनता है और लेने बदर जब गरंदा बनागी जदा खुशी मिल रही है कि अब जब राम मंदिल का मॉडल बनाने का मिला है तब ऐसे तो हम यह बना रहे हैं तो अच्छा लग रहा है लेकिन राम मंदिल बनाएंगे यह मेर लिए सभागे साली की बात है कि कहां से उत्तर प्रदेश वहां के कोई मंत् पर्शू होकर हमारा नाम अंकित कुमार क्या करते हैं अभी हम विद्यार्थी हैं इंटर क्लास में हैं और एक्स्ट्रा में हम कॉंपटीशन के भी तयारी कर रहा है